मैं भारत को भारती अताकी माननिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूँ उस काम में लगा हूँ मैंथी के लाडू जरूर खाईए जरूर खाईए मैंथी के लाडू बनाईए गाय के तूप में और गुड़ में गुण, गाय कातू और मैथी के लाडू बनाईए, भरपूर खाईए, सरदियां आ जाएं तो रोज खाईए, तीन महीने सरदी चलती है, कभी कभी चार महीने भी चलती है, तो सरदी के दिल रोज एक मैथी का लाडू जरूर खाईए, और ये मैथी का लाडू, उनको तो अच के लिए जिसको सीजेरियन ऑप्रेशन हुआ है आजकल बहुत होता है आजकल तो जब भी में किसी से पूछता हूँ सबको ही सीजेरियन होता है नॉर्मल डिलीवरी होता ही नहीं है क्यों यह डॉक्टरों की वहिमानी और हराम पुरी का प्रमाद है मैं आपको हाथ जोड़कर एक विंटी करता हूँ आप बीमारी से नहीं डॉक्टर से बचो बीमारी खतरनाग नहीं है दॉक्टर खतरनाग यह पता है डॉक्टर क्या करते हैं आई को डराते हैं आई को दर्भावस्ता है आप जाते हैं डॉक्टर के पास वो डराना शुरू क तो आपको कॉम्प्लिकेशन है, बच्चा स्वस्थ नहीं होगा, मर सकता है, पैसेज बहुत छोटा है, शरीर में केल्शियम कम है, आपको हीमोग्लोबिन कम हो गया है, अभी तो बच्चे को काटके ही निकालना पड़ेगा, तो आई को डराते हैं, आई के घरवालों को डरात हैं, वो बिचारे सब तयार हो जाते हैं, और डॉक्टर का धंदा चल पड़ेगा, अगर डिलीवरी नॉर्मन हो, तो डॉक्टर को पांच साथ सो रुपए मिलेगा, और अगर उसने सीजर कर दिया, तो चालीस में तालीस हजार रुपए तो बन जिया उसका, अक्सर क्या हो उस बीमारी का नाम है, यूट्रस डिस्प्लेस्मेंट, गरभाश है का अपने इस्थान से हटना, और अगर ये हट गया, तो डॉक्टर के हाथ पांच पूल जाते हैं, फिर वो बोलता है, पता है क्या बोलता है, अरे अब तो ये हट गया है, इसकी कोई औशद नहीं है, द अगवान में दिया क्यों, और जो आई को गरभाशे कट करके निकाल दिया डॉक्टर ने, उस आई को जिंदगी भर तरास होगा, उसकी कोई दवा दुनिया के किसी डॉक्टर के पास ने, क्यों गरभाशे बहुत बड़े काम करता है शरीर के लिए, वो सारे काम रुप जा अगरभाशे काट के निकाल देने के बाद, आई के शरीर का हार्मोनल बैलेंस पूरा टूप जाता है, और हार्मोनल बैलेंस तूपेगा, तो आई को जिंदगी भर पीट का दर्द होगा, जिंदगी भर, वो मरने के बाद ही जाएगा, फिर उस आई को ये जंधा का दर्द पुर्णे का दर्द होगा फिर यहां कंधे का दर्द आ जाएगा फिर जिंद्धी वरिये दर्द में तड़कते तड़कते आई चले जाएगे डॉक्टर के पास फिर दुबारा जाएंगे तो कहेंगा मैं और कुछ नहीं कर सकते तो मेरी आप सभी को एक मिलिंटी है कि आपके घर में कोई आई को गर्भावस्था है तो डॉक्टर की बात भूल के लिए मत सुनिए तो कहता है Operation कराओ केते हैं कि महीं करेंगी तो वो आपको डराएगा बच्चा मर सकता है तो गयना बग्वान के हाथ में Z examined होना वो तुमारे हाथ में नहीं कि जिसको मरना है मरेगा जिसको जिन्दा रहना है वो रहेगा तुम तुमारी अपनी बात अपने पास रखो हम हमारे घर में काम कर लेंगे अब आप बोलेंगे कि फिर हम करें क्या ऐसी इस्थती में ये जो मैथी के लड़ू है ना ये बड़े काम की चीज जिस आई को जरूर खाये और उस आई को खिला ये जिसको घरभावस्ता है और इससे भी जादा जरूर ये एक और महिती दे देता हूं कि अगर किसी आई को किसी कारण से यूट्रस डिस्प्लेस्मेंट हो गया गरभाश है अपने इस्थान से हट गया तो उसकी दुनिया में एक ही दव उसके अलावा कोई दवावी नहीं है तो जिस आई को घरभाश है अपने इस्थान से हट गया है उसको नियमित रूप से मेंथी के लड्डू खिलाई लड्डू बनाना आप सब जालते हैं मेंथी के लड्डू नियमित रूप से अगर आपने खिलाए गाय के दूप के आई का गरभाश है वापस अपने इस्थान पर इस्थित हो जाता है और उसकी जिन्दगी में जो तरास होने वाला है वो सब दूर हो जाता है इसलिए मेंथी जो है बहुत अधूत आउशदी है अपने घर में जरूर रखिए डाइगोटीज के लिए काम आती है आई को गर सम्भंदित कोई भी रोग हो गया तो यह मैं थी ही सबसे अच्छी ओशदी है वात्स सम्भंदित रोख गुणगे दुखना बाद करो ass來了 में दुखना यह वात्शदी का दाना खाने का तरीका मैंने बता दिया एक चमच रात को एक गिलास पाने में डालिए सुबह उठकर वो पानी पीना है पीछे से मैथी दाना चबा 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 के खाना इसी मैथी दाने से और भी एक रोख चीख होता है वो रोख क्या है रक्त के अंदर अभी थोड़ी देर पहले में बात कर रहा था ना कॉलेस्ट्रॉल बढ़ गया हो तो इसी मैथी के दाने की ताकत है जो कॉलेस्ट्रॉल को कम करता है माने आपने बहुत दिन डालडा खाया है और बहुत दिन सोयाबीन तेल खाया और बहुत दिन रिफाइन तेल खाया तो थोड़े दिन अब मैथी का दाना खा लो तो आगे की जिन्दगी ठीक रहे जितने दुश परिणाम हुए है डालडा खाने से रिफाइन तेल खाने से उन सब को बाहर निकालने की ताकत इसमें है मैथी के दाले में क्रट के अंदर कॉलेस्टरल जो खराब कोलेस्टर설 है जिसको NdL वेल्डल कहते हैं उसको कम करने की सब से जादा शक्ती मैथी के दाले में है तो मैथी का दाना उस रोग में भी काम आता है कॉलेस्टोल आप समझते हैं यह वही बीमारी है जिसस से थे बियद के घृता और वही बीमारी है जिससे दायबेट्रीज होती है तो मैघ्ञाङद जान काम कार माता है और वह बीमारी है हाइब हेलट प्रेशक है करतका दबाउ वाऔ हुँचा हो गया जिनको भी का करता दबाउ उचा हो गया तो मेती का दाना बिल्कुल गरम नहीं करता जिनको स्वस्थ है शरीव उनको गरम करेगा लेकिन जिनको वायू का रोग है उनके लिए तो वो सबसे अच्छी आउशदी है मेती का दाना तीन महिने ले लिए सामन निरूप से सभी रोगों है तीन महिने आप ले लिए तीन महिने से ज़्यादा लगातर मैथी दाना लेने की कभी भी जरूरत पड़ती नहीं तीन महिना मैक्सिमम होता है 90 दिन काफी होता है तो कॉलेस्ट्रोल कम करने के लिए मैथी का दाना शरीर का ट्राइब लिस्राइट कम करने के लिए मैथी का दाना, शुगर कम करने के लिए मैथी का दाना, ब्लड प्रेशर कम करने के लिए मैथी का दाना, यूट्रस डिस्प्लेस्मेंट ठीक करने के लिए मैथी का दाना, ऐसे ऐसे मैंने 48 रोगों में उपयोग किया है मैथी सकते हें चाय ना पिएंगे तो अच्छा क्योंकि चाय और मैथीदाने की दुश्मनी मैथी दाना और चाए की दुश्मनी है तो आप बूलेंगे चाए की जगे क्या पहते हैं दूद ही अगे जगे ताक पी ताक और मैथी दाने की तोस्ती जहीं खालो दाक पीलो and juice कुस पीशक्ते कुई भी चाय प्योगए तो मेहतीदानी का सब करते हैं चैरे से चाय मेहतीदानी का सब अक्रूं कर्ला को सब नियुता है तो क्या हम ले बने ऑक चाहें ठो Harley सपते हैं बीच-पीच में ठोड़े दिन छोड़ चोड़ कर five अश्वयों दया खाना चाहता है इसके लिए कि भविश्य में उसको कोई बीमारी ना हो तो 15-20 दिल लगाता रखाओ फिर 15-20 दिन का गैब दे दो फिर 15-20 दिल खाओ फिर गैब दे दो फिर खाओ फिर गैब दे दो ऐसा करके आप खा सकते हैं सर पुदीना काने से क्या पाई जाए एक मिनिट रुख जाए यह मैथी दाने की बात चल रहे है आप पुदीना भी पहुंच रहे हैं मैथी दाने को स्वस्थ व्यक्ति भी खा सकता है लेकिन बीच बीच में छोड़ कर लगातार उसे नहीं खाना चाहिए लगातार उसे को खाना चाहिए जिसको बीमारी